सराब दुकानों में ओवर रेटिंग पर एक्सन सतना कलेक्टर ने सस्पेंड किये पन्ना नाका और रामपुर की कमपोजिट सराब दुकानों के लाइसेंस नमस्कार मेरा नाम है शिवंकुषवाहा और आप देख रहे हैं दाखबरदा अन्योज जिले की दो और सराब दुकानों को मुनाफ़ा खोरी महगी पड़ी है ओवर रेटिंग करने पर कलेक्टर वा जिला मजिस्टेर सतना ने दो और दुकानों का लाइसेंस एक दिन के लिए निलंबित कर दिया है सहर के पन्ना नाका और जिले के रामपुर की सराब दुकानों के सटर गुरुबार 29 सितंबर को नहीं खुलेंगे ओवर रेटिंग और सराब विक्री का बिल ना देने की सिकायट पर आबकारी भाग ने कमपोजिट मदीरा की पन्ना नाका और रामपुर भगहलान दुकानों में टेस्ट परचेश कराया था इन दुकानों में चिन्हित ब्यक्तियों को सराब खरीदने भेजा गया था खरीदारों को दोनों ही दुकानों में MRP यानि अधिकतम फुटकर विक्री मूल से अधिक कीमत में सराब बेची गई मागने पर बिल भी उपलब्ध नहीं कराया गया इस संबंध में जांच और तस्तीक के बाद आबकारी भाग ने प्रक्रार कलेक्टर के समझ प्रस्तुत किया था जिस पर एक्सन लेते हुए कलेक्टर अनुराग वर्मा ने कमपोजिट मदिरा दुकान पन्नाना का और रामपुर बगहलान का लाइसेंस एक दिन के लिए यानि 29 सितंबर के लिए इलम बिद कर दिया है यह कारवाई मदिरा की फुटकर बिक्री के दुकानों एकल समूहों के निस्पादन विवस्था वर्स 2022 तेज के निर्दोसों वामत दिब्रदेश आवकारी अधिनियम 1915 की सर्तों के उलंगन पर की गई है कमपोजिट मदिरा दुकान रामपूर बगहलान के लाइसंसी प्रसून सिंग और कमपोजिट मदिरा दुकान पन्ना नाका के लाइसंसी नागन सिंग है बता दें कि टेस्ट पर्चेच के दोरान कमपोजिट मदिरा दुकान पन्नानाका में देशी मदिरा मसाला का एक पाउए एक सो स्सी एमल मर्पी रेट से 19 रुपए अधिको और 100 रुपए में बेचना पाया गया है इस प्रकार रामपुर बगहलान कमपोजिट मदिरा दुकान में देशी मदिरा प्लेन संतामन रुपए के खुदरा विक्रे मूल पर 80 रुपए में बिक्री होना पाया गया किसी भी ग्राहक को रसीद भी नहीं दी जा रही थी राबधान उनुजार लाइसेंसी निलंबन अवधी के लिए कोई भी प्रतिकार पाने या उसके संबंद में चुकाए गए किसी भी फीस या किये गए निच्छेप के प्रतिवादन के हकदा नहीं होगा बता दें कि कलेक्टर ने सरकिट हाउस और सोहाबल मोट सराब दुकानों के लाइसेंस भी सस्पेंड किये थे प्यूरे रिपोर्ट दा खबरदा आने उचे